हिमाचल के कुलू मराली में रविबार को बादल भटने से भारी बारिश के कारण व्यास नदी में बार जैसे हालाद बन गए बार का पानी कई राष्ट्य राजमार्क पर भी आगया जिससे आने जाने वाले परिटको को भी काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा है इसके साथ ही कुलू प्रशासन ने व्यास नदी के आसपास वाले इलाकों में जोपडियों में रहने वाले लोगों को घर खाली करने के निर्देश दिये हैं बताया जा रहा है कि देर रात से हो रही बारिश के चलते व्यास नदी उफान पर है वही कुलू मनाली हाईवे के आसपास के इलाकों में रहने वाले करीब दो दर्जन लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल पा रहे Rescue Operation लगाता जारी है माना जा रहा है कि कुलू की व्यास नदी में पानी का ये भयावे स्तर साल 1995 के बाद हुआ है